दीक्षा एप में करमचारियों की प्रुफाइल अपडेट करने समंधी एक महत्पूर्ण आदेश राज सिक्षा केंदर मत्प्रदेश भौपाल के दोरा 18 मई 2022 को जारी किया गया जिसके अंतरगत प्रादेश के समस्त सिक्षकों, जन सिक्षकों, विकास खंड एवं जिलास् प्रुफाइल को अपडेट किया जाना है, आएए देखते हैं कि दीक्षा एप पर कैसे करमचारी अपनी प्रुफाइल अपडेट कर सकते हैं, इसके लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में दीक्षा एप को उपन करना है, जैसे ही हम दीक्षा एप को उपन करेंगे, तो थ तो सबसे लाश्ट में एक option आएगा login का आपको simply इस पर click कर देना है अब यदि आप मतप्रदिस के ठिक्छक करमचारी है तब आपको इसमें जो बीच में option है login with state system इस option पर click करना है जैसी आप click करेंगे तो एक नया interface open होगा जहां से आपको अपना state select करना होगा तो यहां से आ उप्रांत submit इस option पर click कर दें submit कर देने के उप्रांत login पेज open हो जाएगा दीक्छाइब का अब यहां पर username और password फिल करना है username आपका unique ID और password जो भी education portal का आपका password है वो password आपको इसमें फिल कर देना है अब यदि किसी कारेंट बस इसमें आप login नहीं हो पा रहे हैं तब education portal से एक बार अपना password जो है आप reset कर लें और इसके उपरांत आपको इसमें login करना है तो हम अपना unique ID और password इसमें फिल करते हैं और login पर click करेंगे जैसे ही हम login पर click करेंगे तो थोड़ी process होगी और इसमें हम login हो जाएंगे जैसे आप देख सकते हैं हम login हो चुके हैं अब profile update करने क simply आपको इस पर click करना है जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा और एक green tick भी आपको दिखाई देगा साथ में अपनी जो state district block की detail है वो भी आपको दिखाई देगी अब profile update करने के लिए इसमें edit का जो option है simply आपको इस पर click करना है जैसे आप click करेंगे त तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी detail इसमें auto fill मिलेगी आपको कुछ information fill करना है जैसे सबसे पहले तो आप देख लें अपना नाम लिखा हुआ है इसके उपरांत इसमें आपका जो role है वो दिया है इसके पश्चाद आप देखेंगे इसमें state दिया है डिस्टिक दिया यदि school का नाम ना आए तब आप क्लिक करके यहाँ से अपना school भी select कर सकते हैं और इसके उपरां submit कर दें अब सारी information आपने fill कर दिया है simply आपको submit पर क्लिक करना है जैसी आप submit पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर message आएगा profile updated successfully तो इस प्रकार आप बहुत ही असानी से फाइल अपडेट करने संबंधी एक महत्पून जानकारी आसा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन